दोस्तो सेकेंड रेंडिंग में आपका स्वागत है जो आज का हमारा टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है अगर आप अपने राइट टार्गेट ओडियंस तक पहुच ही नहीं पाती अगर आप अपने राइट टार्गेट ओडियंस पे नहीं पहुच होगे तो सेल कैसी होगी लोग कैसे आपके साइट पराएंगे और सेल करोगे तो मैं आज कुछ आपके साथ में ऐसे टप्स शेयर करूँगा जिससे आप right audience तक पहुँच होगे अगर आप right audience पहुँच गए मतलब यह समझ लीजिए कि आपकी property sell out होगे अगर आप right audience तक नहीं पहुचे तो आपका जो भी खर्चा था ad का campaign का वो सब waste हो गया तो कुछ मैं tips आपके साथ शेर करूँगा अगर आपने उसको implement किया तो definitely आपकी sales क्या होगी real state में भढ़ जाएगी जो सबसे पहला आपको ध्यान देना है use keyword research tools to find what kind of query keywords people are searching through keywords planner आपको एक अपना keywords planner बनाना पड़ेगा और आपको यह देखना पड़ेगा कि real state में लोग search क्या कर रहे हैं अगर जो चीज आपको पकड़ में आ गए कि यह keywords है और यह लोग search करते हैं तो definitely आप भी क्या करोगे उस keyword को आप अपने campaign के लिए इस्तेमाल करोगे आप अपने add के लिए इस्तेमाल करोगे तो आपको आने वाली मेरी जो 13 trainings है how to close the sales तो definitely उसके बाद तो आप उनको call करके कैसे site visit पे बुलाना लेकिन जो basic primary चीज है वो यह है कि किस तरह से आप right target audience तक पहुच पाओ तो आपको सबसे पहले काम क्या करना है keywords पे आपको ध्यान देना है कि कौन सी keyword searching में तो या तो आप किसी expert को hire कर सकते हो या ऐसे किसी agency को देख सकते हो जो definitely यह सारा काम कर रही है तो दोस्तों हम क्या करते हैं हमारे कुछ topmost clients है उनको हम एक keyword planner बना के देते हैं कि आपको अभी इस keywords पे हमें क्या करना है काम करना है तो जब वो काम शुरू हो जाता तो definitely हम क्या करते हैं हम right audience को पकड़ पाते वैसी मैं आप लोगों को भी बताना चाहूँगा कि आप भी यह practical चीज अपने साथ में क्या कर सकते हैं अपलाई कर सकते हैं second जो tip आपको ध्याम में रखनी है वो यह है दोस्तो create ads on google based on keywords you research जो keyword आप research करोगे दोस्तो research बहुत माहिनी रखता है किसी भी sales के लिए कि public क्या ढूंड रही है उसके लिए आपको research करना बहुत जरूरी एक बार आपको वो research मिल गई कि public क्या ढूंड रही है वो keywords बल गया मैं आप लोगों को definitely कहना चाहूंगा कि आपने आधी जंग वहीं पर जीत लिए यह आपको पता चल गया और उसी के ओपर आपको Google ads करना है उसी research पे based पे तो आप जिस expert को hire करोगे तो उसको आपको बलना कि आपको keyword planner बनाना है और आपको इसी keywords पे क्या करना है ad create करना है और लोगों को target करना है जिसे मैं कह रहा हूँ आपको कि हमारे जो बहुत बड़े-बड़े clients हैं इसके लिए जिनके लिए हम real estate के लिए काम करते हैं हम उनके keyword planning करते हैं और Google पे हम उसी को क्या करते हैं target करते हैं दोस्तों तो क्या होता है हम directly right audience तक पहुँचते हैं और जब आप right audience पे पहुचोगे तो आपका result जो होगा वो concrete होगा और अच्छा होगा run facebook ads on based on interest and target property listing website audience हां दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको facebook पे ad चलाना है according to their interest यह बहुत जरूरी चीज़ है दोस्तों कि public का interest कहां पर है वो कौन से property लेना चलते हैं उनका interest कौन से area में है जब आप कोई facebook ad run करो तो आपका जो target होगा वो interest based होना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आपने interest based target नहीं लिया तो जो भी आप add करोगे उसका result impact इतना अच्छा नहीं आएगा और आप proper claim तक नहीं पहुच पाओगे तो सबसे important होता है campaign तो हरको ही करता है लेकिन जो expert campaign करता है दोस्तों वो proper interest के साथ में करता है और यही quality होती है उस campaign को run करने वाले की तो मैं आपको यही कहूंगा कि या तो आप किसी agency को hire किजिए या you can take our services also we are right now providing services to all real estate agents and property dealers ठीके हमारी पूरी team है जो यह सारे चीजों पर research करती है अगर आप हमारे तक नहीं पहुच सकते तो यह चीजे आप जिससे करवा रहे हो उस बहुत अच्छा आएगा दोस्तों और इसके बाद में और एक technical video आपके साथ share करूगा उसके बाद में 13 videos आपको how to close your sales के बारे में देने वाला हूं दोस्तों यह जो videos है यह बहुत ही मैनल से मैं बना रहा हूं तो मैं आप सभी लोगों को request करूगा इसे काफी लोगों को फ